हेलो स्टुएंट्स आज के इस वीडियो में आपको स्टार्ट कराने जा रहा हूँ आपका टॉपिक नंबर सिस्टम जिसमें मैं डेसिमल नंबर सिस्टम पढ़ाऊंगा उसके बाद आपको 9S कॉंप्लिमेंट और 10S कॉंप्लिमेंट कराऊंगा इसी वीडियो में यह सारा यूज करते हैं तो वो यूज होते हैं डेसिमल नंबर सिस्टम वह जिसमें आपके पास 10 यूनिक सिम्बल रहते हैं 0 1 2 3 नाइन और इसी से आप आगे तक पूरा अपनी काउंटिंग लेते हैं तो यह आपके 10 यूनिक सिम्बल रहते हैं बेस इसका 10 हो गया बेस इसका 10 हो गया इसका मतलब मैं आपको बताता हूं लेट से मैं लिख रहा हूं अब मुझे आपने क्योंकी बच्पन से यूज करते हैं आपको बता है 6523 है यह बेसिक्ली 6 यह है मेरा यहाँ पर पावर 0 देन 1 देन 2 देन 3 बढ़ती जाती है आपकी बस यही आपका हर एक जो नंबर सिस्टम है उसमें फॉलोगा अगर मैं लिखता हूं digital की बात करें तो इसकी value क्या है अगर मैं कहूं इसकी value अगर मेरे को देखनी है तो generally हम decimal में ही करते हैं क्योंकि as humans हमें decimal समझ आता है और as machine computers को binary समझ आता है तो basically जो main आपका रहता है कि आपको interconversion इनके अंदर दौनों के अंदर बहुत अच्छे से आना चाहिए तो यह है बेस का आपका यहां मतलब रहता है कि मेरे को देखने के लिए कि decimal में क्या रहेगा इसका अगर मैं यहां पर जो बात करो तो प्लस बार प्लस यहां यहां पर तुकश्वार हुआ हों थो की में निकाल सकता हूं थीक है अब यह आपका basic हो गया कि आपका number system क्या है यह सब एक just मेरे को introduction ही देना था इसने कुछ खास था नहीं यहाँ पर अगर मैं यह कहूं तो यह आपकी least significant bit होती है LSB बोलते हैं यह आपकी MSB रहती है most significant bit अब मैं बात करूँगा कि 9S compliment और 10S compliment क्या है और इनकी क्या जरूत पड़ी so students 9S और 10S compliment का concept जल्दी से मैं बता रहाँ जरूत क्यों होती है इनकी क्योंकि आपकी जो भी arithmetic operation होते है digital system में मैं digital की बात कर रहा हूँ आपकर digital system में आपको जरूत पड़ती है क्योंकि जो भी arithmetic operation होते हैं वो हम compliments के जरूए ही करते हैं और क्योंकि compliment हमारे machine को easy बना देता है करना मैं बताता हूँ होता क्या है concept अब देखिए 9S compliment में basically let's say मेरे को अगर कोई एक number है जिसका मुझे compliment चाहिए let's say 7 let's say 25 यह दो number है जिनके मुझे compliment चाहिए एक और लेता हूँ 321 तो करना क्या बढ़ेगा basically 9 में से minus कर दूँगा जिसका भी मुझे compliment चाहिए compliment अगर यहां पर देखूँ तो यह मेरा 9-7 जो की आएगा 25 का compliment चाहिए तो 9-9-99 321 का चाहिए माइनस करता जाऊँगा और compliment निकालता जाऊँगा तो यह मेरे result आगे अब बात करते हैं 10-s compliment तो 10-s compliment is nothing बट 9-s compliment आप निकाल लो पहले प्लस 1 कर देना उसके आगे और आपका 10-s भी आजाएगा आपको बताता हूँ यहां पर अगर मैं देखूँ 7 के लिए तो यहां पर 2 आया था प्लस 1 किया तो 3 हो गया 74 आया था प्लस 1 किया तो 75 हो गया 679 हो गया बस इतना आपको करना है कोई भी आपका नंबर है 10-s निकालना है तो आप पहले 9-s निकालेंगे उसके बाद आप 1-add कर देंगे अगर 9-s ही निकालना है तो आप 9-s निकालके छोड़ देंगे अब मैं आपको एक दो questions कराता आपको थोड़ा idea हो जाए तो मुझे subtract करना है 235 from 572 आपको ये questions आ सकते हैं मैं आपको दिखाऊंगो कि कैसे हो सकता है using बोल सकता है कि 9-s compliment करके दिखाओ या फिर 10-s compliment करके दिखाओ हाला कि chances बहुत नियर होते हैं कि ये question कभी पूछा जाएगा बट अगर पूछ लिया तो आपको पता होना चीए मैं आपको तरीका बताता हूँ सबसे पहले आपको करना क्या है basic देखिए आप 572 मैंसे मुझे minus करना है 235 तो basic अगर मैं देखूं तो मेरा answer क्या आना चीए 33 37 आ जाना चीए है पर मुझे करना कैसे compliment के method से करना है 9S और 10S को कॉंसेट कहता है कि जो मेरा कि यह जो चीज में negative मैं minus करना चाह रहा हूं उसका मैं 9S compliment ले लूँ दौनों को add करूंगा मतला फिर इसको और यह इसको add करूंगा then उसके बाद जो अगर carry आती है तो carry अगर आई तो add कर दूंगा result में और मेरा answer आ जाएगा अगर मेरी carry नहीं आती तो इसका मतलब मेरा answer negative में आ रहा है यह चीजे मैं आपको अब करके दिखाता हूं मुझे करना है 572 में से 235 minus करना है 572 as it is लिख दिया 235 235 का मैं 9S compliment देख लेता हूं कितना आएगा यहां से 4 अब इन दोरों को add करना है मतलब मैं subtract का operation करूंगा यह नहीं क्योंकि हम लोग को से तो इन दोरों का add कर लिया तो 1336 आ गया तो यह जो है आपका 336 ही रखोंगा और यह जो है एक मेरे लिए carry बन गया अब यह carry है क्योंकि अगर carry आया है मैंने आपको बोला था तो उसको आप add कर देना add कर दिया तो यह 337 आ गया और जो की मेरा result होना चाहिए होना चाहिए नहीं है यहां पर तो यह आपका question हो गया अब अगर नहीं आई होती carry तो negative होता तो पक्का negative आया होता वो भी मैं आपको दिखा देता हूं कैसे यह example देखिए 228 मेंसे मुझे 485 मैनस करना है तो जाहिशी बात है negative में आएक answer इसको करके देखते है 228 as it is रख दिया 485 का मैं ले लेता हूं 9S compliment जो की मेरा आजाएगा 514 को यहां add किया तो आपका आ रहा है 742 यहां पर कोई भी carry आपको नहीं मिली carry नहीं मिली कि इसका मतलब आपका जो answer है वो आपका जो निकलेगा वो result अब यह जो result आया इसका आप 9S compliment कर दो so इसका compliment अगर 9S करूंगा तो वो मेरा आजाएगा 257 compliment किया जो आपका यहां पर add करके आया क्योंकि carry नहीं थी इसका मतलब मुझे एक बार इसका जो result है उसका compliment करना पड़ेगा carry नहीं थी इसका मतलब answer negative है मेरा इस तरह से आप 9S से subtraction perform कर सकते हैं अब similarly अगर 10S से करना हो मुझे यही task मुझे बोले question में बोले कि by using tennis compliment तो आपको करना क्या होगा आपको basically कुछ नहीं करना होगा थोड़ा सा change आएगा यहां पर अगेन आपको जो है इसका tennis compliment लेना पड़ेगा तो इसको देखिए आप मैं इधर ही कर रहा हूं parallel ही इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मैं कुछ आपको बताना चाहता हूं 572 as it is है okay 764 की जगे 765 आएगा क्योंकि आपको पता है tennis compliment में जो भी result आया था उसका add 1 कर देता हूं अब यहां पर जो आपका result आया जो कि आपका आयगा 337 और आपका carry 1 आया आप जब tennis से करेंगे तो आपका rule कहता है कि आपको यह carry को discard कर देना है इसको just throw कर दीजिए इसकी जरूरत ही नहीं यह जो आया है tennis में मतलब जो tennis करके आया है आपका add करके वो आपका result है तो मतलब 337 आप देखेंगे तो यहां पर आया था यही मेरा result यहां पर आएगा जो मुझे चाहिए था basically आप देखेंगे तो जो यहां पर add 1 हुआ था 9S में वो यहां हमें पहले ही add होके मिल गया तो इसलिए मेरे यहां पर answer बिलकुल सेम आए तो कोई इसमें कोई rocket science नहीं है बहुत basic चीज है अब बात करते हैं 10S compliment से कैसे इसको करेंगे 228 मैं add करूंगा मैं क्या add करूंगा मैं 10S compliment add कर दूंगा जो यह 485 का है जो की 515 आ गया मेरे पास अब इन दोरों का जो resultant है that is 743 so carry कोई भी नहीं है carry नहीं है इसका मतलब answer मेरा negative आया है अगर carry नहीं है चाहे 9 है चाहे 10 है तो इसका मतलब मेरा answer negative आया है और result पाने के लिए मैं क्योंकि 10S compliment में काम कर रहा हूं तो 743 का मैं 10S कर दूंगा अगर तो मेरे पास result आएगा 257 तो negative 257 इस case में भी मेरा answer आ गया तो इस तरह से आपको करना होता है 9S 10S का पूरा concept मैं आपको जिखा दिया इसके बाद मैं आपको binary number system करा हूंगा उसके अंदर भी आपका 1S compliment और 2S compliment रहता है जो कि आपको सीखना है I hope आपको यह concept समाज आ गया हो फिर भी कोई राउट है आप पूछ सकते हैं